नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं यहाँ UGC NET के पेपर वन और पेपर टू साइकोलॉजी की प्रिपरेशन कराई जा रही है, जिसमें यह हमारे यहाँ पेपर वन में अभी यूनिट वन चल रहा है, उसकी बारहवीं class है और बारहवीं class का भी ये थ्री पार्ट थ्री है, जहाँ पर हम शिक्षण की विद्या के बारे में पढ़ रहे हैं। हमने कुछ विधियों के बारे में जाना है, अभी कुछ विधियाँ अभी बाकी है। अभी इसके बाद भी एक पार्ट फोर बनेगा शिक्षण की विधियों के बारे में। जितनी भी शिक्षण की विधियाँ है उसे मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज देखते हैं शिक्षण की विधियों के बारे में। उससे पहले आपको रिक्वेस्ट है, अगर मेरे वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो उसे लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और हाँ, मेरे इस चैनल पर अगर आप नए हैं और या तो फिर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भूलेगा नहीं, क्योंकि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो आपको इसकी नोटिफिकेशन जो भी अपडेट होगी वो आपको टाइम पे मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज की आज की class में शिक्षण की विधियों के बारे में। उसके पहले मैं आपसे बता देती हूँ कि मैंने आपको बताया था कि शिक्षण की विद्या है, उसमें प्राचीन विद्या और नवीन विधियों के बारे में मैंने आपको अगले वीडियोस में बताया हुआ है कि प्राचीन विद्या कौन सी है, जहाँ पर हम पहले इन विधियों का यूज़ करते थे, अभी भी करते, लेकिन ज़्यादातर हम पहले इस विधियों का यूज़ करते थे। अब नए टेक्नोलॉजी का ज़माना आ गया है तो हम नई नई विधियों का यानी कि नई नई मेथड्स का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आगमन विधि, निगमन विधि, संश्लेषण, विश्लेषण, व्याख्या विधि, व्याख्यान विधि, ये सारी विधियाँ है वो हमारी क्या है, प्राचीन विधियाँ है। और ये जो group, team, mind mapping, flip, blended, cloud computing, panel, brainstorming, ये सारी जो है वो हमारी क्या है, नवीन विधियाँ है। तो चलिए देखते हैं नवीन विधियों के बारे में हमने एक वीडियो देखा है, ये दूसरा पार्ट है उसका। ओके, तो चलिए देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं परिचर्चा विधि यानी कि डिस्कशन मेथड। तो डिस्कशन मेथड क्या है उसके बारे में सबसे पहले देख लेते हैं। जिस शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक कक्षा को या छात्रों को छोटे-छोटे समूह में बांटकर शिक्षक और छात्र दोनों स्वतंत्र रूप से एक दूसरे के विचारों का क्या करते हैं, आदान प्रदान करके किसी भी शिक्षण समस्या का समाधान करता है, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, परिचर्चा विधि यानी कि डिस्कशन मेथड कहते हैं। देखिए यहाँ पर क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पर शिक्षक होता है वो क्या करते हैं, बच्चों को छोटे-छोटे समूहों में बांट लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर फाइव बच्चे, यहाँ पर फाइव बच्चे, यहाँ पर फाइव बच्चे, यहाँ पर फाइव बच्चे। तो ये क्या किया, छोटे-छोटे समूह में टीचर ने बच्चों को क्या कर दिया, डिवाइस कर दिया। और उसके बाद वो क्या करते हैं, स्वतंत्र रूप से शिक्षक शिक्षक भी स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं और यहाँ पर बच्चे भी क्या करते हैं, स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं। और एक दूसरे के जो विचार होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे के विचार आदान प्रदान करते हैं, वो भी किस तरीके से, स्वतंत्रता से वो एक दूसरे के साथ अपने विचारों का क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। यहाँ पर अनौपचारिक बात को मान्य, मान्यता दी जाती है, यानी कि यहाँ पर अनौपचारिक शिक्षण होता है, औपचारिक शिक्षण नहीं होता है। स्वतंत्रता तो वही होती है ना जहाँ पर अनौपचारिकता होती है। तो यहाँ पर क्या होती है, अनौपचारिक शिक्षण को यहाँ पर ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति और सहभागिता देखने को यहाँ पर क्या मिलती है हमें। यहाँ पर ये जो परिचर्चा विधि है, डिस्कशन मेथड है, उसमें क्या होता है कि बच्चा अपने अपने मन में जो भी विचार आता है वो खुद बोल देता है, उसमें उसे को किसी भी प्रकार की रोक टोक नहीं होती है। अपने विचारों को स्वतंत्रता से, अपनी अभिव्यक्ति को और सहभागिता से उन्हें क्या किया जाता है, एक दूसरे के विचारों को आदान प्रदान किया जाता है। तो यही थी हमारी परिचर्चा विधि। आगे देखते हैं दोस्तों, तो आगे की जो विधि है वो है परियोजना विधि, या तो फिर उसे योजना विधि, या तो फिर उसे क्या कहते हैं, प्रोजेक्टिव मेथड बोलते हैं। तो आपने देखा होगा, आप आपने कभी यूजी पीजी किया होगा तो आपने देखा होगा कोई प्रोजेक्ट आपने किया होगा तो वो किस मेथड का भाग होता है। तो जो आप प्रोजेक्ट बनाते हैं वो आपके प्रोजेक्टिव मेथड का भाग होता है। ओके, चलिए देखते हैं, प्रयोजनवाद से इस विधि की शुरुआत हुई। इस विधि की शुरुआत कहाँ से हुई, तो प्रयोजनवाद से हुई। अब प्रयोजनवाद को आ, उनके जो प्रयोजनवाद है उनके दाता कौन थे, तो जॉन डीवी। देखिए ये मोस्ट आईएमपी, अगर आप टेट सुपर टेट की एग्ज़ाम देने वाले हो या फिर कोई टीचिंग लेवल की जो एग्ज़ाम होती है वो अगर आप देने वाले, तो यहाँ पर कभी-कभी ये क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि इस विधि का किसने प्रयोग किया था या फिर इस विधि के जन्मदाता कौन है। ओके, तो ये जो प्रयोजनवाद है जिसे हम क्या कहते हैं, प्रैग्मेटिज्म कहते हैं। तो प्रैग्मेटिज्म है जो उसके जो जन जन्मदाता है, उनके जो जनक है वो क्या है, कौन है, वो जॉन डेवी है। जॉन डेवी का नाम आप सभी ने अगर टीचिंग की लाइन पे जुड़े हैं तो आपने सुना ही होगा। तो प्रयोजनवाद का जन्मदाता कौन है, जॉन डेवी को माना जाता है। प्रयोजनवाद को अंग्रेजी में क्या बोला जाता है, प्रैग्मेटिज्म बोला जाता है। अब प्रैग्मेटिज्म जो शब्द है उसका पहला प्रयोग किसने किया था, तो सीपी पियर्स ने किया था। किसने किया था, प्रैग्मेटिज्म वर्ड का यूज़ किसने किया था, तो सीपी पियर्स ने किया था। प्रैग्मेटिज्म प्रैग्मा शब्द पर से आया है। कौन से शब्द पर से आया है, प्रैग्मा शब्द पर से आया है, जिसका अर्थ क्या होता है, क्रिया होता है। प्रैग्मा, प्रैग्मा का मीनिंग क्या होता है, क्रिया, यानी कि करके सीखना। क्या होता है, करके सीखना। कुछ भी कार्य आप अगर सीखते हैं तो वो क्या है, वो आप कोई भी क्रिया करके जो जो सीखते हैं उसे हम क्या कहेंगे, प्रैग्मा कहेंगे। तो जॉन डेवी के जो स्टूडेंट थे वो थे किलपैट्रिक थे। अब देखिए यहाँ पर हम परियोजना के बारे में अभी देखना है। अभी हमने परियोजना के बारे में कुछ नहीं बताया, अभी हमने प्रयोजनवाद के बारे में ही आपको बताया है। क्या बताया मैंने? प्रयोजनवाद से इस विधि की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। तो इस विधि की शुरुआत जहाँ से हुई उसके बारे में मैं अभी आपको बता रही हूँ। जो प्रयोजनवाद है उसके बारे में बता रही हूँ। उनके जन्मदाता प्रयोजनवाद यानी कि प्रैग्मेटिज्म के जन्मदाता है जॉन डीवी है। और प्रयोजनवाद को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? प्रैग्मेटिज्म बोलते हैं। प्रैग्मेटिज्म शब्द का पहला प्रयोग किसने किया था? तो सीपी पियर्स ने किया। देखिए यहाँ पर प्रैग्मेटिज्म शब्द का जो अंग्रेजी शब्द है वो प्रैग्मेटिज्म, प्रयोजनवाद का नहीं, प्रयोजनवाद के तो जन्मदाता जॉन डीवी थी, लेकिन प्रयोजनवाद को इंग्लिश में जो प्रैग्मेटिज्म कहा जाता है तो वो प्रैग्मेटिज्म वर्ड का पहला प्रयोग किसने किया था? तो प्रैग्मेटिज्म शब्द का पहला प्रयोग सीपी पियर्स ने किया था। अब प्रैग्मेटिज्म को, प्रैग्मेटिज्म शब्द कहाँ से आया? तो प्रैग्मा शब्द से आया। प्रैग्मा शब्द का अर्थ क्या होता है? क्रिया होता है, यानी कि कुछ कार्य करके सीखना, उसे ही क्या कहते हैं? प्रैग्मा कहते हैं। अब जॉन डीवी के जो एक स्टूडेंट थे उनका नाम क्या था? किलपैट्रिक था। क्या था? किलपैट्रिक। किलपैट्रिक ने क्या किया? क्रिया प्लस स्पेंसर की जो पंचपदी प्रणाली थी उन दोनों को मिलाकर उन्होंने क्या किया? परियोजना विधि बनाई। देखिए किलपैट्रिक ने क्या किया? क्रिया, जिसे हम एक्शन कहते हैं ना, तो क्रिया प्लस स्पेंसर की जो पंचपदी योजना थी उन पंचपदी प्रणाली को एक कर दिया है, यानी कि क्रिया को और पंचपदी प्रणाली को क्या कर दिया, उनको जोड़ दिया गया और जोड़कर उसे उन्होंने क्या बनाया? परियोजना विधि बनाई। परियोजना विधि के जन्मदाता कौन बन गए? किलपैट्रिक। ओके, देखिए प्रयोजनवाद के जन्मदाता अगर पूछे जाए तो जॉन डीवी आएगा, और परियोजना जिसे हम प्रोजेक्टिव मेथड कहते हैं तो प्रोजेक्टिव मेथड के जो जन्मदाता है वो कौन है? किलपैट्रिक है। ओके, औपचारिक शिक्षण का ये क्या होता है? भाग होता है। यहाँ पर क्या होता है? औपचारिक शिक्षण को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। ओके, तो ये थी हमारी परियोजना विधि। उसके बाद देखते हैं विशेषज्ञ विधि, जिसे हम क्या कहते हैं? पैनल मेथड कहते हैं। क्या कहते हैं? पैनल मेथड। तो विशेषज्ञ विधि में क्या होता है कि टीम मेथोडोलॉजी के यहाँ पर प्रयोग होता है। अब टीम मेथोडोलॉजी को आप याद कीजिए तो अगर आपने अगला वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने टीम मेथड के बारे में भी बताया था, टीम Teaching Method के बारे में बताया था। जहाँ पर क्या होता है कि बच्चे होते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा तो होते ही, लेकिन यहाँ पर क्या होते हैं, जो पढ़ाने वाले टीचर होते हैं वो भी क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। ओके, तो एक ही टॉपिक को या एक ही सब्जेक्ट को क्या होता है अलग अलग एक्सपर्ट पढ़ाते या फिर हर सब्जेक्ट के अलग अलग एक्सपर्ट होते हैं, यानी कि टीचर होते हैं। मैंने बताया था ना, कोई इंग्लिश का होता है तो कोई एनवायरनमेंट का होता है तो कोई हिंदी का होता है। इसी तरीके से अलग अलग सब्जेक्ट को अलग अलग टीचर पढ़ाते हैं, ओके। छात्र तो यहाँ पर होते ही है, लेकिन यहाँ पर टीचर की संख्या भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। छात्र की संख्या भी ज़्यादा होती है, टीचर की भी संख्या क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो इससे ही हम क्या कहेंगे, विशेषज्ञ विधि। विशेषज्ञ विधि में क्या होगी, अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग टीचर वहाँ पर होंगे। यहाँ पर क्या होती है, अनौपचारिक प्रक्रिया होती है। यहाँ पर कैसी प्रक्रिया होती है, अनौपचारिक प्रक्रिया होती है। छात्रों को विचार विमर्श द्वारा सिखाया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, आ, को, कोई भी टीचर होता है, छात्रों को क्या करते हैं, विचार विमर्श करने के लिए उसे आ, उसे टाइम देते हैं, यानी कि बच्चों के बच्चों के साथ मिलकर विचार विमर्श करते हैं और उसी के अकॉर्डिंग उनसे सिखाया जाता है। छात्रों की सीखने की स्थिति कैसी होती है, बढ़ जाती है। यहाँ पर क्या होती है, अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग टीचर होते हैं, तो छात्रों के लिए आपने कभी देखा आपको एक ही पर्सन पढ़ाता होगा तो आपको ज़्यादा बोरिंग लगेगा, है ना। अगर आपको कोई अलग अलग टीचर आकर आपको अगर पढ़ाएंगे तो आपको क्या होगा, आपको सीखने की गति में, आपकी सीखने की जो गति होती है वो बढ़ जाती है। यानी कि चलिए मान लीजिए कोई एक टीचर है वो बहुत बोरिंग है, कॉलेज में तो ऐसा ही होता है ना, तो कोई टीचर होता है वो आपको क्या लगता है, बोरिंग लगता है। तो मान लीजिए उनका class होता है तो आप क्या करेंगे, या तो फिर बेंच बेंच पर सिर रख कर सो जाएंगे, है ना, आराम से, <laughs> या तो फिर कोई बहाना बनाकर बाहर निकल जाएंगे, है ना, उनका लेक्चर होगा तो। और मान लीजिए कोई एक सर है जिन जो बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही कॉमेडी है, तो आपको पढ़ाते हैं तो क्या करते हैं, अपनी सब्जेक्ट को तो पढ़ाते हैं लेकिन साथ साथ में आपको हंसाते भी है। तो क्या होता है, यहाँ पर बच्चे क्या होंगे, यहाँ पर बच्चे आराम से उन्हें सुनेंगे, उनकी बातों को, सिखाई हुई बातों को अच्छे से सीखेंगे, है ना। तो अलग अलग जो टीचर होते हैं उससे क्या होता है कि छात्रों की जो सीखने की जो गति होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। यानी कि यहाँ पर सीखने की जो सिचुएशन होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ओके। तो ये थी हमारी विशेषज्ञ विधि यानी कि पैनल मेथड, ओके। चलिए अब आगे देखते हैं अनुशिक्षण विधि, जिसे हम ट्यूटोरियल मेथड कहते हैं। क्या करते कहते हैं, ट्यूटोरियल मेथड। आप ट्यूशन में जाए गए होंगे तो ट्यूशन में किस तरीके का होता है, मान लीजिए कि अगर आप ट्यूशन करा रहे, अगर प्राइवेट टीचर होते तो वो लोग तो ट्यूशन कराते ही है, ओके। तो ट्यूशन मेथड में क्या, ट्यूशन में क्या होता है कि आपके वहाँ अलग अलग बच्चे आते हैं, असमान असमान कक्षा के बच्चे आते हैं। कोई बहुत ही होशियार होता है तो कोई क्या होता है, मध्यम होता है, तो कोई पिछड़ा हुआ होता है। पिछड़ा, पिछड़े का मतलब है कि वो सीखने की गति में पिछड़ा हुआ होता है, ओके। तो यहाँ पर क्या होता है कि ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या करेंगे आप, व्यक्तिगत रूप से उन्हें टीचिंग कराएंगे, है ना। तो मान लीजिए किसी को आप क्ला, क्लास टेन पढ़ा रहे हैं तो उसमें क्लास टेन में क्या होता है, आपके पास मान लीजिए दस बच्चे आते, दस में से दो बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ही क्या बोलते हैं, बहुत ही पढ़ने में, बहुत सीखने की उनकी क्या गति धीमी है, क्या है उनकी सीखने की गति धीमी है। और मान लीजिए पांच बच्चे बहुत ही अच्छे हैं तो जल्दी सीख जाते हैं, एक ही बार आप सिखाते तो वो सीख जाते हैं। और कुछ तीन बच्चे ऐसे हैं जो मध्यम हैं, यानी कि मीडियम है, तो ये क्या होता है कि उनको आपको थोड़ा सा ज़्यादा सिखाना पड़ता है। तो यहाँ पर आप एक बार सिखाओगे तो ये सीख लेंगे। तो यहाँ पर क्या करना होता है आपको, यहाँ पर दो बार आप सिखाएंगे तब इतने बच्चे सीखते हैं। और ये जो दो बच्चे हैं ना, वो आप तीन बार, चार बार या पांच बार पढ़ाते हो ना, फिर भी नहीं सीखते हैं। लेकिन आप क्या करेंगे, जब तक उन्हें जो सिखाते हैं वो नहीं आता है तब तक उन्हें आप अगला अगला यूनिट नहीं सिखाएंगे, यानी कि अगला पार्ट उन्हें नहीं सिखाएंगे, ओके। तो यहाँ पर आपने क्या किया, यहाँ पर आपने इन सभी पर क्या किया, व्यक्तिगत शिक्षण किया है ना, हर सबको व्यक्तिगत रूप से आप सिखाते हैं, तो इसे ही हम क्या कहते हैं, ट्यूटोरियल मेथड कहते हैं। तो चलिए देखते हैं, शिक्षक छात्रों को छोटे-छोटे समूह में बांटकर व्यक्तिगत रूप से छात्रों की समस्या का समाधान करता है, उसे अनुशिक्षण विधि या ट्यूटोरियल मेथड कहते हैं। क्या किया आपने, दस बच्चे थे उनमें से पांच बच्चे अच्छे थे तो उनका एक ग्रुप बना दी दिया, यहाँ पर मीडियम बच्चे थे उनका एक ग्रुप बना दिया, यहाँ पर क्या है थोड़े उनकी सीखने की गति क्या है मंद है तो उनके एक ग्रुप बना दी। या फिर आप क्या करेंगे, जो बच्चे अच्छे हैं उनके साथ उन ये जो कम सीखने की गति जिनकी, ये जो पांच वाला ग्रुप था, ये वाला ग्रुप था और ये जो तीन वाला, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, या तो फिर इन पांचों को क्या कहेंगे कि एक एक बच्चे को ले लो, तो दो दो का ग्रुप आप बना लेंगे, है ना। एक अच्छा सीखने में ज़्यादा गति वाला होगा तो एक कम गति वाला होगा, तो ये क्या करेगा, जो ज़्यादा गति वाला बच्चा है वो क्या करेगा, इसे सिखाएगा या फिर टीचर खुद भी सिखाएगा। टीचर तो सिखाएगा ही, लेकिन बच्चा बच्चे से बहुत ज़्यादा सीखता है, ओके। तो यहाँ पर इस तरीके से आप क्या करेंगे, छोटे-छोटे समूह में उसे बांटकर व्यक्तिगत रूप से आप उसी उसकी जो समस्या होती है उसका क्या करेंगे, समाधान करेंगे। इसका प्रयोग जो छात्र असमान है उन छात्रों का व्यक्तिगत रूप से उसकी समस्या का क्या किया जाता है, समाधान किया जाता है। और यहाँ पर क्या किया जाता है, असमानता को दूर करने के लिए, यहाँ पर करने के लिए, ओके।
असमानता को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस विधि का प्रयोग कब किया जाता है? जब बच्चों, बच्चे वैसे भी class में बच्चे एक एक ही तरह के तो होते नहीं, उनके बीच में इंडिविजुअल हमें डिफरेंस देखने को मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर जो डिफरेंस है उन लोगों के बीच में, उन डिफरेंस को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, इस मेथड का यूज़ करते हैं, ट्यूटोरियल मेथड का यूज़ करते हैं। व्यक्तिगत निरीक्षण किया जाता है, सामूहिक निरीक्षण भी यहाँ पर किया जाता है और क्या किया जाता है, प्रायोगिक निरीक्षण भी यहाँ पर किया जाता है। तो बच्चों के व्यक्तिगत रूप से भी आप उसका निरीक्षण करेंगे, उसके बाद वो समूह में जब बैठता है तो किस तरीके से सीखता है उसके बारे में भी आप निरीक्षण करेंगे और उस पर प्रायोगिक निरीक्षण भी उसका किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है? तो अनु अनुशिक्षण विधि यानी कि ट्यूटोरियल मेथड में किया जाता है। ओके, इसके बाद देखते हैं दोस्तों ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड यानी कि मानसिक झंझावात या तो फिर विचाराविष्कार विधि। तो विचार विस्तार विधि या मानसिक झंझावात ऐसे शब्द आपको याद नहीं रखने हैं, तो आपको सिर्फ एक ही शब्द याद रखना है, एक यही वर्ड आपको याद रखना है, ब्रेन स्टॉर्मिंग। क्या रखना है याद? ब्रेन स्टॉर्मिंग। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड है उसमें क्या होता है, तो ये जो ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड होती है वो सृजनात्मक या फिर रचनात्मक जो बच्चे होते हैं उनके लिए प्रयोग की जाती है। जो सामान्य नहीं है बच्चे, जो बच्चे नया नया कुछ नए नए विचार लाते उनके माइंड में लाते हैं या फिर कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं, कुछ नया सृजन करते हैं, कुछ नई रचना करते हैं, तो ऐसे बच्चों के लिए ये ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड का यूज़ किया जाता है। अनौपचारिक शैक्षणिक प्रक्रिया प्रक्रिया में इसे प्रयोग की जाती है। यहाँ पर कोई भी प्रकार का क्या होता है, औपचारिक शिक्षण नहीं होता है, यहाँ पर अन अनौपचारिक शिक्षण होता है, यानी कि यहाँ पर कोई भी किसी भी प्रकार का रूल्स रेगुलेशन नहीं होता है। ओके, तो यहाँ पर क्या होती है, फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। ओके, लचीलापन यहाँ पर होता है। शिक्षक छात्र एक दूसरे से तर्क वितर्क करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, शिक्षक और छात्र एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, अपने विचारों को विचारों को आदान प्रदान तो करते हैं, लेकिन तर्क वितर्क भी करते हैं। टीचर ने कुछ बताया तो बच्चा वहाँ पर कुछ तर्क भी करेगा और उस तर्क के आधार पर वो टीचर को कुछ बताएगा भी। ओके, छात्र विचार विमर्श करके मानचित्रण, यहाँ पर थोड़ी सी प्रिंट मिस्टेक हो जाती है, मानचित्रण भी करता है। क्या करता है? मानचित्रण भी करता है, यानी कि वो क्या करता है, टीचर के साथ विचार विमर्श करके उनका मानचित्रण यानी कि मैपिंग भी करता है, उस जो विचार होता है उसका मैपिंग करता है। ओके, सृजन सृजनात्मकता का जन्मदाता कौन थे, ये अगर आपको क्रिएटिव क्रिएटिव का जो क्रिएटिविटी है उसका जन्मदाता कौन थे? तो यहाँ पर ई एल टॉरेंस थे। क्या थे? ई एल टॉरेंस थे। ये भी आपको याद रखना है कि सृजनात्मकता का जन्मदाता कौन थे। तो सृजनात्मकता का जन्मदाता ई एल टॉरेंस थे। विप्लव विधि भी यहाँ पे कहलाती। ये जो विचाराविष्कार विधि है, मानसिक झंझावात विधि है, उसे हम क्या कहते हैं? विप्लव विधि भी कहते हैं। अगर आपको विप्लव विधि याद नहीं रखना है, विचार विस्कार विधि याद नहीं रखनी, मानसिक झंझावात याद नहीं रखना, तो आपको सिर्फ याद रखना है ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड। ओके, चलिए देख, ये आपको इतना ही याद रखना है कि जो ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड होती है वो के, कैसे बच्चों के लिए होती है। तो जो सृजनात्मक होते हैं, जो नए नए सर्जन करते हैं, जो नई नई रचनाएं करता है, है ना, तो उन सृजनात्मक और रचनात्मक बच्चों के लिए ये ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड यूज़ की जाती है। इसके बाद आते हैं व्यक्ति व्यष्टि अध्ययन विधि, जिसे हम क्या कहते हैं, केस स्टडी मेथड भी कहते हैं। तो केस स्टडी मेथड में क्या होता है कि यहाँ पर या तो फिर किसी एक व्यक्ति पर अभ्यास किया जाता है, या फिर कोई एक इकाई पर अभ्यास किया जाता है, या फिर कोई समूह पर किया जाता है, कोई एक समूह पर ही किया जाता है। ओके, फिर कोई एक परिवार पर किया जाता है, कोई एक विद्यालय पर किया जाता है। किसी भी के पर आप जब स्टडी करेंगे तो वो क्या होगी, एक ही होगी। ओके, या तो फिर व्यक्ति होगा तो एक होगा, इकाई होगी तो एक होगी, समूह होगा तो एक होगा, ओके, परिवार होगा तो एक ही परिवार पर किया जाएगा ये अभ्यास। उसके बाद आप अगर कोई विद्यालय लेते तो भी एक ही विद्यालय पर आप क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो इसे हम क्या, यहाँ पर लिमिटेशन होती है, एक यानी कि लिमिटेशन होती है, तो इसे हम केस स्टडी मेथड कहते हैं। देखिए यहाँ पर लिमिटेशंस होती है, किसी व्यक्ति या इकाई पर, परिवार, कोई एक परिवार पर, कोई एक समाज पर, कोई एक यूनिट पर अध्ययन किया जाता है। और यहाँ पर कैसा अध्ययन किया जाता है, व्यक्तिगत अध्ययन यानी कि गहन अध्ययन, उसके बारे में छोटी से छोटी बातों पर भी उस उस पर अध्ययन किया जाता है। व्यक्ति हो या परिवार हो या फिर समाज हो, कोई भी हो, इकाई हो, यूनिट हो, उसके बारे में, उसके पास्ट के बारे में भी जान जानकारी ली जाती है और उसकी जो अभी की वर्तमान स्थिति है उसके बारे में भी क्या की जाता है, उसके बारे में भी जानकारी ली जाती है। और उसके पास्ट के बारे में जानकर और उसके अभी वर्तमान के बारे में जानकर उसके फ्यूचर के बारे में कुछ बताया जाता है। तो ये विधि जो है, यहाँ पर कोई भी एक इकाई, कोई एक परिवार या कोई एक समाज, कोई एक यूनिट, ये आपको याद रखना है। उस पर कैसा अभ्यास किया जाता है, व्यक्तिगत रूप से किया जाता है और कैसा होता है, गहन अध्ययन किया जाता है। यानी कि छोटे से छोटी बातें भी उस पर, वो छोटी से छोटी बातों पर भी यहाँ पर अध्ययन किया जाता है। व्यक्तिगत रूप में व्यक्तिगत विभिन्नताओं का पता लगाकर समस्या का समाधान किया जाता है। अब व्यक्तिगत रूप में भी क्या होता है, व्यक्ति भिन्नता जो होती है जिसे हम इंडिविजुअल डिफरेंस कहते हैं, तो इंडिविजुअल डिफरेंस को ध्यान में रख रखकर समस्या का क्या किया जाता है, समाधान किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, कोई प्रशिक्षित टीचर होता है उसकी ज़रूरत पड़ती है। ऐसे ही नहीं कोई आम आदमी जाके पढ़ाने लगता है, ऐसा नहीं। ये जो इसका जो टीचर होता है, जो इस मेथड का यूज़ करता है, उसका जानकार होता है और उसके बारे में वो उसने क्या ली होती है, ट्रेनिंग भी ली होती है। अगर किसी टीचर ने इस तरीके की ट्रेनिंग ली होती है, जो इसके स्टडी के बारे में बहुत कुछ ज़्यादा जानता है, वो ही क्या कर सकता है, वो ही इस पर अध्ययन कर सकता है। समस्याओं का समाधान अलग-अलग रूप से होगा। मान लीजिए कोई एक परिवार पर आपने अभी आपने एक परिवार पर आपने स्टडी किया, फिर समस्या उसी का उसी तरीके की है, लेकिन यहाँ पर दूसरा परिवार है, यहाँ पर एक परिवार, ये दूसरा परिवार, ओके। यहाँ पर जिस सिचुएशन में आपने स्टडी किया, उनके पीछे जो भी कारण थे, जो भी एटमॉस्फेयर थे, या फिर कोई भी सिचुएशन जो उसके बा उसके लिए जिम्मेदार थी, इसका मतलब ये नहीं कि इसकी समस्या और इसकी समस्या दोनों एक है, लेकिन दोनों की सिचुएशन सेम होगी, दोनों की सिचुएशन अलग-अलग होगी, ओके। तो यहाँ पर समस्याओं का समाधान कैसा होता है, अलग-अलग रूप से किया जाता है। सिचुएशन किस तरीके की है उसको ध्यान में रखकर उसकी समस्या का समाधान किया जाता है। तो ये थी केस स्टडी के बारे में। अब उसके बाद आते हैं मुक्त अधिगम विधि, यानी कि ओपन लर्निंग मेथड। तो ओपन लर्निंग मेथड का मतलब क्या होता है, यहाँ पर अनौपचारिक शिक्षण विधि होती है। यहाँ पर आ, किसी भी प्रकार का औपचारिक शिक्षण नहीं होता है, लेकिन अनौपचारिक शिक्षण यानी कि बच्चा जब चाहे तब आ, वो टीच टीचिंग कर सकता है, यानी कि वो सीख सकता है जब चाहे अपनी मर्जी से अपने टाइम पे वो क्या कर सकता है, वो टीचिंग टीचिंग कर सकते हैं, यानी कि लर्निंग कर सकता है, यानी कि सीख सकता है। ओके, कोई भी बात उसे समस्या है उसे, तो उस समस्या का समाधान वो अपनी अनुकूलता के अनुसार वो क्या करेगा करेगा। तो यहाँ पर क्या होता है, फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, यानी कि लचीलापन ज़्यादा होता है। मानवीय संसाधनों के माध्यम से, यहाँ पर मानवीय संसाधनों के माध्यम से शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग करके छात्रों की समस्या का क्या किया जाता है, समाधान किया जाता है। जिस तरीके से आप अभी मेरे से पढ़ रहे हो तो वो क्या है, ओपन लर्निंग मेथड है। आपकी जब मर्जी चाहो तब आप मेरा वीडियो देखते हैं, है ना। और आपको आपको अगर अच्छा लगे तो आप ये वीडियो देखते हैं, अगर नहीं लगता है तो आप नहीं देखते हैं। तो ये क्या हुआ, ये ओपन लर्निंग मेथड से ही आप तो सीखते हैं। ओके, तो इसे ही हम क्या कहेंगे, मुक्त अधिगम विधि, या तो फिर हम ओपन लर्निंग मेथड कहेंगे। उसके बाद आती है अभिविन्यास विधि, जिसे हम दत्त कार्य भी कहते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में उसके लिए एक ही शब्द है, वो है असाइनमेंट मेथड। तो यहाँ पर असाइनमेंट मेथड किस तरीके की होती है, तो दत्त कार्य का मतलब होता है दिया गया कार्य। आपने कभी देखा होगा कि जब आप स्कूल में जाते थे तो जब छूटने की बारी आती तो टीचर आपको क्या करते थे, या तो पीरियड जो ख़त्म होता है तो उसके वो ख़त्म होने के तुरंत ही थोड़ी ही देर से पहले वो टीचर क्या करते आपको लेसन दे देते थे, है ना, होमवर्क दे देते थे कि बच्चों ये होमवर्क कल करके आना, है ना। तो ये जो होमवर्क था वो क्या था, आपका असाइनमेंट था। ओके, तो दिया गया कार्य, तो उसे ही हम क्या कहेंगे, असाइनमेंट। ओके, असाइनमेंट मेथड, दिया गया कार्य। विशेष प्रयोजन से शिक्षा की समस्या का यहाँ पर क्या किया जाता है, समाधान किया जाता है। आपको जो होमवर्क दिया जाता है उसके आधार पर क्या किया जाता है कि आप कितना सीखे हैं, किस तरीके से सीखे हैं, उसके बारे में टीचर जानकारी लगाता है। आपको कितना आता है उसके बारे में टीचर उस आपके होमवर्क को देखकर अंदाज़ा लगाते हैं। समस्या के समाधान के लिए एक कार्य दिया जाता है। क्या किया जाता है, समस्या के समाधान के लिए आपको कार्य दिया जाता है, यानी कि आपको असाइनमेंट दिया जाता है। इसका मतलब ये होता है कि आप जो समस्या आपको दी गई है वो आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे। ओके, छात्र की विश्लेषणात्मक की प्रक्रिया के लिए कार्य दिया जाता है, यानी कि छात्र कितना सीखे हैं, किस तरीके से सीखे हैं, कौन से टॉपिक में आपको समझ नहीं आया है, कौन सा टॉपिक आपको अच्छा लगा है, तो ये सब आपके होमवर्क के जो आप असाइनमेंट करेंगे, जो उस असाइनमेंट लिखेंगे, उस असाइनमेंट के आधार पर टीचर अंदाज़ा लगाता है। तो इस इस तरीके से असाइनमेंट मेथड से भी टीचिंग किया जाता है।
तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ विधियाँ। अभी एक वीडियो विधियों के बारे में बनेगी, आई थिंक मेरे ख्याल से छः या सात विधि अभी भी बाकी है, तो उस विधि को हम कल के वीडियो में ले लेंगे। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपको क्या करना है आपको पता ही है, उसे लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। ओके, चलिए दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। Thank you.